तो दोस्तो आज की वीडियो में बात करने वाले होंगे बेसिकली ये पास्पोर्ट और वीजा का मतलब क्या होता है तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो बेसिकली जब किसी परसन को एक कंट्री से किसी दूसरी कंट्री में जाना होता है तब उसको passport visa की जबद पढ़ती है तो basically passport वो country इसु करती है जहां पर वो person रह रहा होता है और visa वो country इसु करती है जिदर उस person को जाना है मानिजे राम इंडिया में रहता है और उसको USA में जाना है तो उसको passport Indian government issue करके देगी वो एक प्रकार सी evidence होगा कि राम इंडिया का रहने वाला person ही है जबकि जो visa होगा वो USA की government issue करेगी वो उसको allow करेगी कि वो USA में आ सकता है जिस काम के लिए भी उसने visa apply किया है तो आयो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्स्क्राइब करना है नहीं